नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में करेंट अफिर्स वार्सी कांक 2022 को डिसकस करेंगे जो आगे आने बाले सिभी एक्जाम के लिए महत पूर्ण होगे जो हम लोग डिसकस कर रहे हैं यह किस मेगजिन से सारे के सारे पॉइंट लिया गया है तो एलुटेरियक मेगजिन से सारे के सारे पॉइंट को कवर किया गया है और इस मैगजिन को हम लोग पूरा डिसकस करेंगे पेज एक से इस मैगजिन को लास्ट पेज तक आपके डिसकस किया जाएगा जो हम लोग आज पहला वीडियो है भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट से समंदी थे भारत सरकार की प्रमुक रिपोर्ट से समंदित है और ये चेप्टर नमर फॉस्ट है जो आविते टेलिग्राम गुरूप जोईने के टेलिग्राम गुरूप जोईन कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है तो आई देखते हैं पहला पॉइंट सुच सरवेच्छन रिपोर्ट 2021 सुच सरवेच्छन रिपोर्ट 2021 जो है ये चट्था नमर का रिपोर्ट है इससे जारी कौन करता है तो केंदरी अवास और सहरी मंत्राले के दौरह इससे जारी किया जाता है जन संख्या के अधार पर जो है सहरों का बरगी करन कर रैंकिंग को जारी किया जाता है जैसे कि एक लाग से उपर जो सहर है उसमें पहला स्थान किसे मिला इस प्रकास से रैंकिंग जारी किया जाता है और जो यह रिपोर्ट है स्वच सर्वेचन रिपोर्ट 2021 इसमें जो पहला स्थान किसे मिला है तो इंदौर को पहला स्थान मिला है यह पाचमा जो इंदौर को पाचमे बार लगातार पहली स्थान मिला है मतलब पाचमे बर्स जो है लगातार सबसे स्वच सर्ग गोशित किया गया है इन दोर को दुसरा स्थान सुरत को मिला है और तिसरा स्थान आपके विजय बाड़ा को मिला है जो सुरत आपके विजय बाड़ा आपके अंध्रा परदेश में अस्थित है तो जो आपके स्रेणी बनाया गया है उस स्रेणी को आप देख लिजिए तो एक सेट आपके स्रेणी दिया गया है दुसरी साइड सबसे स्वच सहर दिया गया है और तिसरा साइड जो तिसरा साइड है सबसे तेजी से बढ़ता हुआ सहर दिया गया है तो पहला point बताया गया है कि 1 लाग से अधिक जनसंक्या स्रेणी में जो है, सबसे स्वच सहर कौन है तो इन दौर जो है सबसे स्वच सहर है इन दौर कहां पर अस्तित है तो मद्द परदेश में अस्तित है सबसे तेजी से बढ़ता हुआ सहर कौन है एक लाग से अधिक जनसंख्या स्रेणी में तो होसंगाबाद जो मद्परदेश में अस्तित है ठीक है उसके बाद है कि एक लाग से कम जनसंख्या स्रेणी में सबसे स्वच सहर कौन है तो बीटा सहर है जो महरास्ट में अस्तित है एक लाग से तीन लाग जनसंक्या स्रेनी में सबसे स्वच सहर आपके नए दिल्ली है और सबसे तीजी से बढ़ता हुआ सहर हो संगाबाद महत परदेश है सबसे स्वच सहर है नभी मुंबई है जो माराष्ट में अस्ति थे और सबसे तेजी से बढ़ता हुआ सहर है मेरट जो उत्तर प्रदिस में अस्ति थे 40 लाग से अधिक जनसंके सरेने में सबसे स्वच सहर अहमदाबाद है जो गुजरात में अस्ति थे और सबसे तेजी से बढ़ता हुआ सहर है बुरुहट बेंगलोरू जो करनाटक में अस्तित है सव से अधिक सहरी अस्थानिय निकाई बाले तेरा राज्यों में जो है पहला स्थान किसे मिला है जहां पर सव से अधिक सहरी अस्थानिय निकाई है उसमें जो सबसे स्वच राज का अवार्ड दिया गया है 36 गल को दिया गया है लगातार तिसरे बर्स सबसे तेजी से बढ़ता हुआ अस्टेट का अवार्ड किसे दिया गया है तो करनाटा को दिया गया है 100 से कम यहाँ पर क्या था 100 से अधिक था यहां 100 से कम सहरी अस्थानिये निकाय बाले 14 राजियों में पहला अस्थान किसे दिया गया है तो सबसे स्वच राज का जो अवाड है जहरखन को दिया गया है लगातार दुसरे बर्स और सबसे तेजी से बढ़ता हुआ जो सहर है यह कौन है मीजोरा में सबसे तेजी से बढ़ता हुआ सहर है जो वारा नसी है बारा नसी को सर्वसेस्ट गंगा सहर गोशित किया गया मतलब कि जो गंगा की किनारे सहर अस्थी थे उसमें सबसे साफ सहर कौन है तो 12 नसी है जो प्रधान मंत्री मोदी का संसद्य चेत्र है गांधी नगर को जो है सबसे स्वच राजधानी एवम राइपूर को जो है फास्टेस मोबर मतलब सबसे तेजी से बढ़ता हुआ राजधानी चुना गया है इस पुएंट को दोबरा बोल देते हैं गांधी नगर को जो है सबसे स्वच राजधानी गोसित किया गया है अहमदाबाद कैंट छाबनी बोड जो है सबसे स्वच साबनी बोड गोसित किया है बेस्ट अस्टेट कैप्टल इन सिट जन फीटबैग फीडबैक में जो पहला स्थान किसे दिया गया है तो लखनावर को पहला स्थान दिया गया है इसे दोबारा देखिए कहा गया था बोला गया है कचरा मुक्त सहरों के अस्टार रेटिंग प्रोटोकॉल के अंतरगत जो है तीन अस्टार और पांच अस्टार रेटेड सहरों की अपकी घोसना की गई है तो पांच अस्टार के तहद जो है नो सहरों को चुना गया है जबकि तीन अस्टार के तहद 143 सहरों को चुना गया है सफाई मित्र सुरच्छा चैलेंज सफाई मित्र सुरच्छा चैलेंज में भाग लेने वाले सहरों में इंदौर, नभी मंबई, नेलोर, देवास सिर्ष आपके प्रदसंद करता सहर की रुप में आपके उभरे हैं स्वच सर्वच्छन 2021 में महरास ने सबसे अधिक कुल आपके 92 पुरसकार जीता है तो इतना आपको ध्यान डखना है स्वच सर्वच्छन रिपोर्ट 2021 के बारे में नेक्स्ट पॉइंट है पबलिक अफेर्स इंडेक्स 2021 के बारे में देखिए यहाँ पर है पबलिक अफेर्स इंडेक्स 2021 के बारे में तो बैंगलोरी अस्थित जो है पबलिक अफेर्स सेंटर दोवारा जो है पबलिक अफेर्स इंडेक्स 2021 को जारी किया गया है यह जो इंडेक्स थे राज सरकार के गुनवत्ता पूर्ण सासन बेवस्था और विसेश रूप से COVID-19 पर अंकुस लगाने में राज सरकारों की भागेदारी पर आपके परकास डालता है पबलिक अफेर्स इंडेक्स 2021 इसमें जो है ओवर ओल परफॉर्मेंस में जो राजियों में पहला स्थान किसे मिला है बड़े राजियों में तो किरल को आपके पहला स्थान मिलता है चोटे राजियों में पहला स्थान सिक्किम को मिलता है और केंद सासित पर देश में पहला स्थान पूरी चेरी को मिलता है भारत में कितने राज हैं तो भारत में 28 राज हैं और 8 केंद सासित पर देश हैं इसमें आपको याद रखना ह जो सतर्मा। कितना है। उसके वद नेक्सट पॉइंट ये Logistics Prad 115 को कौन जारी करता है। तो पहला पॉइंट है कि जारी करता है। बानिज और उद्योग मंत्रले के द्वरह जारी किया जाता है। और इसमें जो पहला अस्थान किसे मिला है। तो गुजरात राज को जो है Logistics प्रदरसन सुचकांक में पहला अस्थान मिला है इसका स्कोर कितना है तो 3.66 इसका स्कोर है दूतीय स्थान कीसे मिलता है तो हरयानो को दूसरा स्थान मिलता है पिछले रिपोर्ट की तुलना में जो है सबसे बहतर प्रदर्शन करने वाला राज कौन है तो उतर प्रदेश जो है सबसे बहतर प्रदर्शन करने वाला राज है और इस सुचकांक में जो है लोजिस्टिक्स प्रदर्शन सुचकांक में जो है बिहार को कौन सा अस्थान मिल बिहार को 19 स्थान मिला है और कितना अस्कोर मिला है तो 2.77 आपके अस्कोर मिला है वर्स 2021 के भारत के Top 10 पुलिस अस्टेस्चनों की सूची जारी गई है ये कब जारी किया गया है तो इस सुची जारी किया गया है और गिरी मंत्राले में आपको याद रखना है गिरी मंत्राले के मंत्री को है तो आपको याद रखना है अमीर साब के गिरी मंत्री है फिर से बोलते हैं जो टॉप 10 पुलिस अस्टेशन के सुची है किसका दुबरा जारी किया गया है तो गिरी मं बढ़िया रैंक लाने के लिए ठीक है तो इसमें देख लिजिए एक साइड आपके रैंक है और एक साइड पुलिस अस्टेशन का नाम दिया गया है और एक साइड आपके जिला और राज का नाम दिया गया है तो पर्थाम अस्थान जो है किसे मिला है तो सदर बजार पुलि झाली proving नो रीटिनीन विष्ट्रिक उडिषा में अस्थीत है अभी हाली में चर्चा रहा था हाली में चर्चा में रहा ये गंजम डिस्ट्क आप से भीो कमेंट किरके बताएगा किसलिफ्र चर्चा में रहा था उसके ऐर तरतीय स्थान पर कौन रहता तो भट rarely कला थाना ये कहां पर अस्तित है तो फतेहाबाद हरियाना में अस्तित है चोठा स्थान पर कौन है रामपूर चवराम थाना ये आपके अरवल बिहार में अस्तित है तो बीपेस्सी एक्जाम के लिए ये जो आपके चोठा नी दसमा नंबर पर है जो दसमा नंबर पर कौन है तो रामपूर चौराम थाना है जो दसमे नमबर पर है ठीक है तो आपको याद रखना है यह जो रामपूर चौराम थाना है यह अरबल बिहार में अस्थी थे यह BPSC एकजाम के लिए महतपूर्ण है इस सब लोग ठीक कर लिजेगा हमने बोला था क्या शुरुआत में बोला 2021 के बारे में देखिए यह रिपोर्ट कौन जारी करता है सस्टेनेबल इंडिया इंडेक्स 2021 को जारी कौन करता है तो जारी करता है निती आयोग कौन करता है निती आयोग जारी करता है और निती आयोग के द्वारा जारी किया गया है जून 2021 में जारी किया गया है सत्यत विका गोल्स को प्राप्त करने के मामले में जो है पहला स्थान कौन है तो किरल राज को पहला स्थान मिला है और किसके दवराई जारी किया गया है जुन 2021 में जारी किया गया था यहां पर दिया भी गया है कि अस्थान राज और अस्थान किसे मिला है इसमें तो पर्थम अस्थान क केरल को मिलता है पर्थम अस्थान केरल को मिलता है और इसे कितना स्थान मिलता है 75 अस्थान मिलता है याद नहीं है लेकिन अस्थान आपको याद होना चाहिए दोतिया स्थान किसे मिला है SDG India Index 2021 में तो हिमाचल परदेश और तमिन लाडू को दोतिय स्थान मिला है तिरतिय स्थान किसे मिला है तो आंध परदेश, गोवा, करनाटग, उत्राखन को जो है तिरतिय स्थान मिलता है उसके बाद आपको याद रखना कि राजियों में जो है अंतिम अस्थान किसे मिलता है तो राजियों की जो रैंकिंग है उसमें अंतिम अस्थान बिहार को मिलता है और नीचे से, सबसे नीचे तो आपके बिहार है लेकिन नीचे से दुसरा स्थान किसे मिला है तो जारखंड को जो नीचे से दुसरा स्थान आपको मिलता है केंद साशित प्रदेशों में पर्थाम स्थान किसे मिलता है तो चंडीगल को पर्थाम स्थान मिलता है केंद साशित प्रदेशों में तो आपको बता चुके हैं कितने केंद साशित प्रदेश हैं आठ केंद साचित प्रदेश हैं उसके बाद इसी में नेक्स्ट है कि विभीन छेत्रों में विभीन छेत्रों में जो है राजियों के दुवारा किया गया अच्छा परदर्शन के बारे में दिया गया है जो SDG है Sustainable Development Goal है वो कितने माप डंड के अधार पर रैंकिंग जारी करती है तो 17 माप डंड के अधार पर रैंकिंग जारी करती है तो 17 जो माप डंड है उसके बारे में हाँ पर बताया गया है कुछ माप डंड के बारे में कि जिसे के स्वास्त के छेत्र में पहला स्थान किसे मिला है गरीवी नहीं है मतलब कि जो किस राज में जो है गरीवी आपके नहीं है तो तमिल लाड़ु में आपके गरीवी नहीं है यहाँ पर देखें गरीवी नहीं है तो कहां पर गरीवी नहीं है तो तमिल लाड़ु में आपके गरीवी नहीं है बुखमरी कहां पर नहीं है तो केल बात बात हम नहीं कर रहे हैं मतलब कि वहां जो गरीवी है जो भारत के 28 राज है उसको मुकाबले में गरीबी तमिन लाड़ू में बहुत ही कम है इसको समझेगे जो भूकमरी मामले में पहला स्थान किलल को मिलता है मतलब कि भुखमरी जो केरल लाज में बहुत ही कम है गुर्मत्ता वाली सिच्छा कहाँ पर दी जाती है तो केरल लाज में दी जाती है उसमें आपको पहला स्था केरल को दिया गया है लेंगिक समानता में लेंगिंग समानता ओभषिए होते हैं वहांपर बेटा और बेटियों में बहुत कम फार्ख किया जाता है उसके वादर की साफ़ पानी और सफाई कीíll मामलबे में ग्वा को पहला ग्लिफ करया इंडस्री, इन्रोबेस्ट्रोंशन और इन्फरस्ट्रग्चर में पहला स्थान गुजरात को मिला है आसमानता में bargain मैं जमकि लैंगी समानता सबसे अधिक कहां पर है तो इतना आपको ध्यान डखना है उसके वाद की इज ओफ लिबिंग इंडेक्स 2020, यह जारी कब किया गया, तो मार्च 2021 में जारी किया गया, इज ओफ लिबिंग इंडेक्स 2020, किसके दवारा जारी किया गया, तो अवास एबं सहरी मंत्राले के दवारा जारी किया गया, यह जो रिपोर्ट है, दोस्रेनियों आपकी बनाया ग से कम सहर जो है उसका रैंकिंग जारी किया गया मतलब कि बड़े सहर और छोटे जो सहर है उनको अलग अलग रैंकिंग दिया गया है ठीक है समझ गया नहीं एक मिलीन मतलब होता है कि 10 लाग ठीक है मिलीन मतलब होता है अगर एक मिलीन बोलेगा तो आपको समझ जाना है 10 लाग तो इसमें बोला कि बड़े सहर और छोटे सहर में रैंकिंग देख लिजे आपसे पूछा जा सकता है तो बड़े सहरों में रहने योग सहर मिलियन से अधिक जन संख्या इसमें पहला स्थान किसे दिया गया है तो बड़े सहरों में जो रहने योग सहर है Ease of Living Index में पहला स्थान किसे दिया गया है तो बेंगलोरू को पहला स्थान दिया गया है दूसरा स्थान पुने को दिया गया है और तिसरा स्थान आपके आमदाबाद को दिया गया है छोटे सहरों में जो है पहला स्थान किसे दिया गया जिसके जद संख्या 10 लाग से कम है उसमें पहला स्थान सिमला को दिया गया है दुसरा स्थान बुनेस्वर को दिया गया है बुनेस्वर कहां बने उडिशाय में अस्तित है और तिरतिय जो अस्थान आपके सिल्वासा को यह के सा स्थानी फिर्ली कौन सा अस्थान मिलता है पटना का जबे सहरों में कौन सा है तो?' इसे उन्चसमा स्थान मिला है जबकि धनवाद को जो है अड़तलिसमा स्थान मिला है छोटे सहरों में सबसे खराब परदर्शन जो है कौन किया है तो मुझभफर पूर किया है तो उसमें कभी कभी कोई सीज को हम बार-बार रिपिटेशन कर देते हैं तो उससे आपको दिक् का तो तो नहीं भी करेंगे ठीक है लेकिन हम चाहते हैं कि अगर रिपिटेशन कर देंगे तो आपको याद रहेगा उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि ओच सिच्छन संस्थाओं की इंडिया रैंकिंग 2021 ये जारी कब किया गया तो 9 सितंबर 2021 को जारी किया गया केंद् के सिच्छा मंत्री घर्मेंद्र परधार ने घर्मेंद्र परधार ने जो है नेशनल इंस्सिचिटिशनल रैंकिंग फ्रेमज़ के अंतरगज भारत के ऊच सिच्छन संस्थानों की All India रैंकिंग 2021 जारी किया गया ईंगी मतली 2 जारी किया गया है तो इसमें देख लिजे कौन सी इंवर्सिटी को पहला स्थान आपके मिलता है एक सड़ आपका है ओच सिच्छा संस्थानों की रेंकिंग और इसमें आपके पहला स्थान किसे मिला है तो समगर ओवर ओल जो सरेनी में पहला स्थान किस इंवर्सिटी को मिला है तो IIT मदरास को मिला है और दुसरा स्थान किसे मिला है तो IISC बैंगलोरु को जो है दुसरा स्थान आपके मिलता है बिस्विध्याले स्रेनी में पहला स्थान किसे मिलता है तो भारतिय बिग्यान संस्थान जो बेंगलोरी में अस्तित है उसे पहला स्थान मिलता है बिस्विध्याले स्रेनी में Engineering स्रेनी में पहला स्थान किसे मिलता है तो IIT मदरास को मिलता है प्रवंधन स्रेनी में Management के स्रेनी में जो है पहला स्थान किसे मिलता है तो IIM आमदाबाद को जो है पहला स्थान मिलता है चिकित्सा स्रेनी में पहला स्थान किसे मिलता है तो एम्स जो नई दिल्ली में अस्ती थे उसे पहला स्थान मिलता है बिधी या कानू स्रेनी में पहला स्थान किसे मिलता है तो National Law School of India University बेंगलोरू जो बहुत ही प्रस्द है जो भी बच्चा लोग पढ़ना चाहता है तो चाहता है कि मेरा एडविशन जो है National Law School of India University में हो जाए दंथ चिकिसा स्रेनी में पहला स्थान किसे मिला है तो मनिपाल कॉलेज औफ डंटल साइंसेज जो आपके करनाटेक में अस्ती थे उसे पहला स्थान दिया गया है दंथ चिकिसा स्रेनी में बास्तु कला स्रेनी में पहला स्थान किसे मिला है तो आयटी रोड़की को पहला स्थान दिया गया है अनुसंधान स्रेनी में पहला स्थान किसे मिला है तो आई यसी बेंगलोरु को भारतिय बिग्यान स्रेनी में पहला स्थान किसे दिया गया है तो जामिया हमदर्द नई दिल्ली को पहला स्थान दिया गया है तो मिरंडा हाउस दिल्ली को पहला स्थान दिया गया है तो इतना आपको ध्यान डखना है नेक्स्ट पॉइंट है कि The World University Ranking 2022 इस ranking को किसके द्वारा जारी किया जाता है तो Times Higher Education के द्वारा जो है The World University Ranking को जारी किया जाता है इसमें जो है The World University Ranking में भारत के तीन जो सिच्छन संस्थान उसे जगह दी गई है तो देख लिजे जो IISC बेंगलोरू है उसे 301 से 350 रैंकिंग के बीच में अस्थान दिया गया है मतलब IIISC का फुलफर्म होता है भारतिय बिज्ञान संस्थान को ठीक है IIT जो रोपड है इसे 300 एकामन से 400 के बीच में कहीं पर रैंकिंग दिया गया है IIT इंदर को जो है 4100 एक से 500 के बीच में आपके रैंकिंग दिया गया है उसके बाद है कि विस्व के टॉप 3 विस्व बिद्याले दो वर्ल्ड इन्वर्सिटी जो रैंकिंग जारी किया गया है उसमें जो है विश्व के टॉप तीन विश्विद्याले कौन है तो इसमें पर्थम अस्थान मिलता है ओक्सपोड विश्विद्याले को जो ओक्सपोड विश्विद्याले को कहा पर अस्तित है तो बिर्टेन में अस्तित है दो तिया स्थान मिलता है कैलिफोर्निया इंसिच आफ टेक्नोलोजी को जो है दुसरा स्थान मिलता है तिसरा स्थान किसे मिलता है तो Harvard University जो USA में अस्थित है इसे तिसरा स्थान मिलता है जो California Institute of Technology है यह भी आपके USA में अस्थित नेक्स है कि IPF Smart Policing Index 2021 किसके द्वारा जारी किया गया है तो Indian Police Foundation के द्वारा जो है आई-पी-फ Smart Policing Index को जारी किया गया है ओबर औल पुलीसिंग में जो सबसे अच्छा परदसन किस राज के द्वारा किया गया है तो आंत्र परदेश राज के द्वारा सबसे अच्छा परदसन किया गया है दुसरा स्थान किसे मिला है तो यह ते लंगाना को मिला है और पिसर लोग इंडिया इन्टी आयोगने इंचिचूट फोर कंप्युटिवनेस के साथ मिलकर आपके जारी किया है इस सुचकांग को तीन श्रोणियों में उपके विभाजित किया गया है पहला है कि विभिन राज्यों में, दुसरा है के अंदर साचित प्रदेशों में, तिसरा है कि पहाली एबं उत्तर पुर्वी राज्यों में, जो पहाली आपके जो पहाली उधर कितना है, सेवन सिस्टर पलस एक असम, सोरी असम नहीं, सिक्किम, ठीक है, सेवन सिस्टर, फिर तो इन सभी को मिला कर जो ही रैंकिंग जारी किया गया था, पहला कौन सा था, तो बिभिन जो राज है, मतलब बिभिन राज मतलब की 28 राज है, दुसरा है केंद सासित परदेशों, जो आपके 8 केंद सासित परदेश हैं, उसका रैंकिंग जारी किया गया है, थिसरा है कि पह कहा है तो करनाटक जो है शständी राज बला में परत्थम अस्थान मिला है दोतिय अस्थान आपको महरास्ट को मिला है तीरतियест तेमिल्लाडो को और अंतिम अस्थान बिहार को मिलता है जो बड़े राज बिहार को मिलता है। उसके बादे कि पुरवत्तर और पहाली राजियों में पहला स्थान किसे मिला है तो हिमाचल परदेश को पहला स्थान मिला था आपको समझाये थे नाम इसके पहले पूर्वत्तर और जो पहारी राज है उसमें पर्थम अस्थान है हिमाचल परदेश को मिलता है और दूतिय स्थान आपके उत्राखन को मिलता है केन सासित परदेश में जो है पहला स्थान दिल्ली को मिलता है और अंतिम अस्थान आपके लक्षदीब को मिलता है लच्छदीप आपको कहां प्रस्तित है तो अरब सागर में लच्छदीप अस्तित है इस सुचकांक में जो है समगर रूप से दिल्ली को सिर्ष अस्थान प्राप्त हुआ है समगर रूप से जबकि लच्छदीप को जो है अंतिम अस्थान आपको मिलता है उसके बाद नेक्स Basedose taste की Performance grading index 2019-20, Performance grading index कि तिस्तरे संस्क्रवன को कि दो जारी किया गया है, तो सिछ्चा मंत्राले के दो जुन 2021 मेझ जारी किया गया है, सभी राजियों और केंसाचित पर्देशों में शिच्चा का अस्तर कैसा है?, इसे सव अंको के अधार पर अगया है, एक हज़ार एक हजार अंक है, उसके अनुसार जो है, सभी राज्यों और केन lur चर्शित परदेश के जो सिच्छा का अस्तर कैसा है, उसे जाचा गया है. जो देख लिजी, इसमें जो पहला स्थान की से मिला है, तो जो पहला स्थान है पंजाब को मिलता है जो पंजाब है उसे एक हजार नमबर में 929 नमबर मिलता है जो पंजाब है उसे जो है एक हजार नमबर में जो सिच्छा का अस्तर कैसा है उसमें एक हजार में से 929 नमबर मिलता है दूतिया स्थान किसे मिलता है तो 36 गल को दूतिया स्थान मिलता है 912 अंक मिलता है तिरतिया स्थान तमिल नाडू को मिलता है 906 अंक मिलता है और जो अंतिम अस्थान है यह आपके लद्दाक है इसे 545 अंक मिलता है 1000 में उसके बाद यहाँ पर grade और level के अधार पर भी ranking जारी किया गया है तो इसमें बताया गया है कि level 1 जो level 1 है 951 नमबर से 1000 के बीच में है इसमें कोई भी राज नहीं है जो पंजाब था उसे कितना अंक मिलता है तो उसे 929 अंक मिलता है तो इसे grade level 2 में रखा जाएगा इसमें अंडमान एबम निकोबार, 36 गड़, केरल, पंजाब और तमिल नाड़ो जो आपके level 2 में आ रहा है इसमें कुल्ड आपके 5 राज्यों को सामिल किया गया है level 2 में level 3 जो है 701 से 750 तक आपके रखा गया है इसमें असम है, बिहार है, मत परदेश है, मिजोरम है कुल 4 राज्यों को सामिल किया गया है level 5 है, 0 से 550 है, मतलब कि अंतिम है ये तो इसमें जो लद्दाक को लद्दाक को जो है level 5 में अस्थान दिया गया है और कितने राज हैं तो लेबल 5 में केबल एक राज है जो लद्दाख है ये केंदे सासित प्रदेश है क्या है केंदे सासित प्रदेश है तो आपको याद रखना है लेबल 5 में जो है केबल आपके लद्दाख है केबल आपके लद्दाख है तो मतलब एक केंदे सासित प्रद किसके दुवारा जारी किया जाता है तो टाटा ट्रस्ट दुवारा जो है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट जारी किया जाता है यह आपके दुसरा संस्क्रन था दुसरा संस्क्रन कब जारी किया गया था तो जनवरी 2021 में जारी किया गया था तो इसमें देख लिजे कि 18 बड़े और मध्यम स्रेनी वाले राजियों में एक क्रोड से अधिक जल संख्या वाले राजियों के बारे में हापर दिया गया है इसमें पहला स्थान किसे दिया गया है तो महराश्च को पहला स्थान दिया गया है चोटे राजयों की स्रेनी में जिसके अबादी जो है एक क्रोड से कम है उसमें पहला स्थान तिरिपूरा को मिलता है और अंतिम जो अस्थान है में घाले को मिलता है तिरिपूरा मिजोरम जो करकर रेखा है भारत के आठ राजयों से होकर गुजरती है तो तिरिपूरा से भी पहला स्थान मिला है और अंतिम अस्थान आपके में घाले को मिलता है जहां गारोखासी जयंतियापके अस्तित है नोट में दिया गया है कि कानूनी सहयता मुहिये कराने में जो है पहला स्थान किसे मिला है तो महरास्ट को मिला है नियाई पालका की सुब्धा देने में पहला स्थान तेमिल नाडू को मिला है नागरिकों को पुलिस सेवा दिलाने में पहला स्थान करनाटक को मिला है बेहतर जेल सुब्धा दिलाने में पहला स्थान कौन है तो राजस्थान में यह रैंकिंग जो है चार अधारों पर जारी किया गया है पहला क्या है पहला आपके सकता है नेक्सट है कि उत्तर पूरवी छेत्र जिला इस्दी इंडेक्स दोजर 21 इन एकी जो उत्तर पूरवी जिला छेत्र जिला स्थी इंडेक्ससक Colonel lesson canvas कर्ण निति आयोग और उतर पुर्वी छेत्र के विकास मंत्राले के द्वारा जारी किया गया है एन ए आर जीला एसडीजी रिपोर्ट जारी किया गया है एन एर मतलब क्या होता है नौर्थ इस्ट रिजन डिस्टिक सस्टेनेबल डवलपमेंट गोल्ड रिपोर्ट जारी किया गया है नितिय आयोग और उत्तर पुर्वी छेत्र के विकास मंतरा लेकर जारी किया गया है ये सुचकांक जो है सतत विकास लच्छों पर भारत के आठ पुर्वी राज्यों के जीलों के परदर्शन को आपको मापता है ठीक है तो देख लिजे इसमें एक से ड़ब के रहिंख दिया गया है जिला दिया गए है और राज दिया गए है तो उत्तर पुर्वी छेत्र जिला SDG Index 2021 में पहला स्थान किसे मिलता है तो पुर्वी सिक्किम जो जिला है उसे पहला स्थान मिलता है ये डिस्टिक कहां पर अस्तित है तो सिर्किम राज में अस्तित है उसके बाद दोतिया स्थान किसे मिलता है तो उत्री त्रिपूरा को दोतिया स्थान मिलता है जो त्रिपूरा राज में अस्तित है त्रितिया स्थान पच्छिम त्रिपूरा को मिलता है जो त्रिपूरा रा फिरर जिला को जो एंती मस्थान मिलता है ठीक है तो इतने आपको ध्यान में रखना है उसके बाद है कि एमिया मुक्त बारट सुचकांग गण 20 2021 कि जो आकडा है कब तक अकडा है इसमें जो इसमें ऐकडा जो लिया मार्च 2021 तक का आखळा सामिल है इन्यमिय मुक्त भारस Sujkang 2021 में ये पहल स्वास्त और परिबार कल्यान मन्त्राले और इससेप की येप पहल है इन्यमिय मुक्त sujkang में पहला स्थान किसे मिलता है तो इन्यमिय क्या होता है तो महलाओं में जो है खुन की कमी हो जाती है भारत में बोला जाता है कि जायतर महलाओं में जिसे अगर मान लिजिए कि पांच महलाओं है तो पांच महलाओं में से एक महलाओं को इनिमिया तो है ही भारत में जो एक तरीके से बोलता ना कि ये बंसा अनुगत हो जाता है इनिमिया अगर किसी किसी बच्चे की मा का था तो मा से जो ट्रास्फर हो जाएगा उस बच्चे में और उस बच्चे से ट्रास्फर हो जाएगा उसके बच्चे में तो एक तरीके से बोलते हैं बंसा अनुगत चलने बाला है इनेमिया जो क्या होता है खुन की कमी के करण होता है इनेमिया, इसमें जो है इनेमिया मुक्त सुचकांक में पहला स्थान मद परदेश को मिला है, दुसरा स्थान किसे मिला है, पुर्वत्तर राज्यों में पर्थम अस्थान किसे मिला है, तो अरुनाचल परदेश को पुर्वत्तर राज्यों में जो 22 अस्थान मिलता है और जो उत्र परदेस है उसे आपके 22 अस्थान मिलता है उसके बाद next है की Municipal Performance Index ये कब जारी किया गया है Municipal Performance Index तो मार्च 2021 में जारी किया गया है यह report किसके द्वारा जारी किया गया है municipal performance index तो अवास एबं सहरी मंत्राले के द्वारा जारी किया गया है इस report को जो दो स्रेडियों में आपके बनाया गया है पहला है कि million से अधिक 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 अध अगर पाल का है उसमें पहला स्थान किसे मिला है तो इसमें जो पहला स्थान मिला है इन दोर को मिला है दुसरा स्थान सुरत को मिला है तिसरा स्थान आपके बहपाल को मिला है दस लाग से कम संख्या बाले नगर निगा में पहला स्थान नई दिल्लों को मिला है दुसरा तिर जो है सबसे खराब प्रदर्शन करता है एक मिलियन से ज़्यादा जनसंख्या वाले नगरपालिका में और एक मिलियन से कम जनसंख्या वाले नगरपालिका में सबसे खराब प्रदर्शन कौन करता है तो सिलोंग जो है सबसे खराब प्रदर्शन अबके करता है उसके बाद है कि राज खाद सुरच्छा सुचकांग 2021 एक कप जारी किया गया तो 20 सितंबर 2021 को जारी किया गया फिसाई द्वारा जो है सितंबर 2021 में राज खाद सुरच्छा सुचकांग का तिसरा संस्क्रा जारी किया गया तो आपसे पूछा जागा किसके दवरा जारी किया गया है तो फेसाई के दवरा जारी किया गया है और इस रिपोर्ट को जो है केंद्रिय स्वास्त और परिवाल कल्यान मंत्री मंसुख मांडिबे के दवरा जारी किया गया है किसके दवरा तो केंद्रिय स्वास्त और परिव माप डंडो के अनुसार राज्यो एवम केनल साचित प्रदेशों के प्रदर्शन के अनुरूप अपके रैंकिंग दिया गया है तो देख लिजे इसमें है कि बले राज्यों में छोटे राज्यों में केनल साचित प्रदेशों में तो जो परथम अस्थान है बड़े राज्यों में उईराथ को मिलता है चोटे राज्यों में गोवा को मिलता है और जो केनल साश्ति प्रदेश है उसमें पहला स्थान जम्मु कास्मिर को मिलता है दोतिया स्थान किसे मिलता है केरेल को बले राज्यों में चोटे राज्यों मे मिघाले को और UT में आखे प्रदेश में जो है पहला स्थान उस्ष्पत किसे मिलता है केन शाष्थ्त प्रदेश में तो जम्मु कास्मिर को पहला स्थान मिलता है Kung Ali इन जो ऐन दीव अस्तान आपके लचक्ष दीब एक, हुए उत्रप्रदेश का पाच्मा अस्तान िर्णा के बारे में देख लिजिए ये भी complete हो जा गए पूरा पेज तो पहला है Operation Devish सक्ति किसके दोरा चलाया गया था तो विदेश मंत्राले के दोरा चलाया गया था और Operation Devish सक्ति चलाने का उद्देश गया था तो भारत के विदेश मंत्राले ने अफ़गानिस्तान मेँ फसे भारतिय नागरिकों को निकालने के लिए जो है ओपरेशन देविश सक्ति को चलाया था उसके बाद है कि ओपरेशन बुलू फ्रीडम इसके सुरुवात किसके दोरा किया गया है तो टीम कलव के द्वारए इसके शुरुवात किया गया है और इसके तहर जो है भारा सर्कार ने सिया चीन गलेसियर पर चलाई करने के लिए बिकलांक लोगों की एक टीम गतित की और या बिकलांक लोगों की सबसे बड़ी टीम के लिए नयाबिस रिकर्ड होगा ओप्रेशन नमस्ते किसके दौरा चलाया गया है तो भारती स्तेना के दौरा चलाया गया है ओप्रेशन नमस्ते भारती स्तेना दौरा जो है खुद को कुरोना बारेस के संकर्म से मुक्त रखने के लिए ओप्रेशन नमस्ते ओपरेशन बंदे भारत मिसन चलाया गया है विदेश मंतराले के द्वारा और क्यों चलाया गया है तो विदेश में फसे 14,800 भारतिय नागरिकों को घर लाने के लिए ओपरेशन बंदे भारत मिसन चलाया गया था ओप्रेशन मिसन सागर किसके दोरा चलाया गया है तो विदे समित्राला के दोरा चलाया गया है कोविड उनी से निपटने के लिए मालदीप मेडागासकर से सेल्स कुमरोस को अबस्य खाद समागरीत था और बैदिक दवाओं की आपूर्ती करने के लिए ओप्रेशन मिसन सागर चलाया गया था उसके बादे की ओप्रेशन प्रवाह किसके दोरा चलाया गया है तो कोचिंग एरपोर्ट लिम्टेड के दोरा चलाया गया है कोचिंग इंटरनेशनल एरपोर्ट लिम्टेड ने एरपोर्ट को बाल की खदर से बचाने के लिए ओपरेशन परवा की सुरुवात की थी ओपरेशन ओलेविय के सुरुवात किसके दौरा किया गया है तो भारतिय टटरचक के दौरा इसकी सुरुवात की गई है और उडिसा के ओलिव रिडले कच्छु को बचाने के लिए उडिसा के ओलिव रिडले जो कच्छु हैं उनको बचाने के लिए ओपरेशन ओलिविय को चलाया गया है भारती तरच्छकबल के द्वारा ओपरेशन समुद्र से तू सकेंड किसके द्वारा चलाया गया है तो भा आपरेशन समून्द सेतू किसके द्वरा चलाया गया है तो भारतिय नोशेना के द्वरा चलाया गया है। के लिए चलाया गया था और उपरेशन सर धवा किसके दोरा चलाया गया है तो सीमा सुरच्छा बलके दोरा जो इस पहला पूरा कम्प्लेट हुआ करीब एग का सबसका वीडियोओ गया होगा मैं पता नहीं आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताएगा उसके बाद जो अगला जो वीडियो आएगा बिभिन पत्रिकाओं दोरा जारी सुची से सम्मंधित अब के दुसरा वीडियो हम लोग का अपलोड होगा तो आप लोग के करना नहीं भूलिएगा थेंक्यू